नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। महाराष्ट्र में राहुल गांधी ही नहीं बल्कि jyotiraditya scindia भी फेल हुए हैं। जी हाँ, बता दें आपको कि महाराष्ट्र में जिस तरह से स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए थे jyotiraditya scindia, अ, व-, वहीं देखा जाए तो उनकी जो उपस्थिति थी, अ, उस तरह से नहीं देखी गई, उनका प्रदर्शन भी काफ़ी अच्छा नहीं देखा गया। वहीं हमारे इस प्रोग्राम में अमन जी है। अमन जी, स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। क्या कहेंगे आप, jyotiraditya scindia को लेकर बातें हो रही हैं महाराष्ट्र की राजनीति में, उन्हें भी भेजा गया था, अ, यहाँ पर महाराष्ट्र, अ, के चुनाव प्रचार प्रसार के लिए, यहाँ, अ, स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष भी बनाए गए थे, क्या कहेंगे आप?
देखिए बिल्कुल, अ, जहाँ jyotiraditya scindia की बात आती है तो जाहिर बात है कहीं ना कहीं ये बात निकल कर सामने आती है कि कांग्रेस के युवा चेहरा है, युवा नाम है और कहीं ना कहीं जुझारू, अ, नेताओं में से हैं, जुझारू वो, अ, पार्टी कार्यकर्ता हैं और लगातार पार्टी को तमाम मोर्चों पर उन्होंने संभाला भी है।
जी।
इसके अनगिनत उदाहरण भी हैं। चाहे हम बात करें कि जिस तरह से महा जो एमपी में जो पंद्रह साल लगातार शिवराज सरकार थी उसको, अ, सत्ता से हटाने में जो है jyotiraditya scindia की बहुत बड़ी भूमिका है। वो न सिर्फ जिले जिले गए, गाँव गाँव गए, बल्कि लोगों तक उन्होंने, अ, उनके दिलों में जगह बनाने की कोशिश की और यही बात लगातार कहते रहे कि अब बदलाव महाराष्ट्र में देख, अ, एमपी में देखने को मिलेगा। और उसके बाद लोगों ने भरोसा भी किया jyotiraditya scindia के ऊपर और सरकार कहीं ना कहीं कांग्रेस की बनती है। लेकिन फिर भी अगर सीएम पद की बात करें जिसके लिए लगातार उनका नाम सामने आया, उसको उनको सीएम नहीं बनाया गया। खैर वो सब बातें खत्म हुई। उसके बाद फिर अध्यक्ष बनाने की बात आई तो अध्यक्ष भी कहीं ना कहीं उनको नहीं बनाया गया और अब तक ये मामला कहीं ना कहीं लटका हुआ है, वैसा का वैसा ही है।
जी।
फिर उसके बाद उनकी एंट्री होती है महाराष्ट्र, अ, में जो इलेक्शन थे, चुनाव थे, उनको सोनिया गांधी जी वहाँ पर भेज देती हैं कि भाई जाइए आप वहाँ पर जाकर प्रचार प्रसार करिए और साथ में स्क्रीनिंग कमेटी का अध्यक्ष भी बनाया गया कि भाई जाइए और आप लोगों के नाम भी तय करने में भूमिका निभाइए। हालांकि पूरे माहौल को देखा जाए तो कांग्रेस ने बिल्कुल चौवालीस पैंतालीस सीटें हासिल की और प्रदर्शन कुछ हद तक बेहतर किया, एनसीपी के साथ अच्छा खासा गठबंधन भी उनका था, लेकिन फिर भी जिस तरह की उपस्थिति नजर आनी चाहिए थी jyotiraditya scindia की वैसी नजर नहीं आई, क्योंकि उनके जाते अगर देखें उर्मिला मातोंडकर ने पार्टी छोड़ दी और भी कई लोगों ने पार्टी छोड़ दी, मिलिंद देवड़ा बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर नहीं आए, वहीं संजय निरुपम की बात करें तो वो पार्टी के लिए प्रचार करने को मना कर दिया।
जी। जी।
तो ये तमाम सारी बातें थी जो उनके जाने के बाद जो है शुरू हो गई। हालांकि अब जब लगातार सरकार बनने की कवायद जो, जो बीजेपी और तमाम तीनों दल जो थे, खासकर शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी, जब सारी बातें चल रही थी उसमें भी jyotiraditya scindia कहीं नजर नहीं आए, यानी कि उनकी उपस्थिति कहीं भी नहीं देखी गई। तो बिल्कुल, और साथ में आपने राहुल गांधी का भी जिक्र किया, बिल्कुल ये भी एक बड़ा महत्वपूर्ण मामला है कि जब भी इस तरह के इंटरेस्टिंग मुद्दे आते हैं, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं जहाँ पर कवायद होती है सरकार बनाने की, उस समय राहुल गांधी कहीं नजर नहीं आते, किसी फ्रेम में नजर नहीं आते, जो कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है कि क्या वो भी अब पॉलिटिक्स के करने के मूड में है या नहीं है।
जी।
और सबसे बड़ी बात कि कांग्रेस की अगर एक स्थिति बन सकती थी बेहतर तो वो क्यों ना बने और क्यों आखिर नहीं बनाना चाहते राहुल गांधी, क्योंकि वो पार्टी के जिम्मेदार नेता हैं और तमाम जो पार्टी के लोग हैं उनके भरोसा करते हैं, हालांकि वो अध्यक्ष नहीं है लेकिन फिर भी उनका पार्टी में अच्छा खासा नाम है, अच्छा खासा कद है, लेकिन फिर भी वो नज़र नहीं आना बहुत बड़े सवाल खड़े करता है।
जी। जी।
क्योंकि यहाँ पर देखें तो लगातार न सिर्फ नरेंद्र मोदी जो देश के पीएम हैं बल्कि बीजेपी के नेता भी हैं, उनके साथ में साथ अमित शाह जो गृह मंत्री भी हैं, बीजेपी के नेता भी हैं, वो भी कहीं ना कहीं इस फिराक में लगे रहे कि किस तरह से महाराष्ट्र में सरकार बनाई जाए, किस तरह से बीजेपी को लाया ला, लाया जाए पावर में। और देखिए आखिरकार उन्होंने सफलता हासिल कर ली। इसमें कहीं भी नज़र नहीं आते राहुल गांधी और या उनके साथ में जो ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं।
जी। जी, जी। तो राहुल गांधी राहुल गांधी का भी ये कहना था, मतलब जो खबरें आ रही थी उसके अनुसार ये कहा जा रहा था कि राहुल गांधी नहीं चाहते थे कि वो शिवसेना के साथ में मिलकर सरकार बनाए, तो क्या ये वजह रही है?
जी। जी। देखिए, स्पष्टीकरण तो होना चाहिए क्योंकि लगातार आप अगर मीटिंग्स कर रहे हो, बातें कर रहे हो, कल रात तक भी आप देखें तो बैठ के मीटिंग हुई है, तो अगर आप नहीं बनाना चाहते तो उसको लेकर भी स्पष्टीकरण होना चाहिए।
जी।
हाँ ना, हाँ ना की बातें जो कहीं ना कहीं जो परेशानी में डालती हैं, पशुपेश में डालती हैं, और यही कहीं ना कहीं वजह है कि महाराष्ट्र में सेंधमारी करके जो बीजेपी ने सरकार बनाई है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस की कमजोरी है, जिसका फायदा कहीं ना बीजेपी ने पूरी तरह से उठाया। हरियाणा की बात करें तो वहां पर भी कुल मिलाकर यही हुआ है कि कांग्रेस की कमजोरी का फायदा बीजेपी ने उठाया है और भरपूर उठाया है।
जी।
तो बिल्कुल कांग्रेस जिस तरह से अपने आप को असहाय जो है प्रदर्शित कर रही है, लगातार जो अपने आप को बैकफुट पर लेकर जा रही है, वो पार्टी के आने वाले भविष्य के लिए बहुत खतरनाक हो सकता है।
जी।
क्योंकि राहुल गांधी का एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है। उनके साथ में और तमाम जो लीडर्स हैं, खासकर युवा नेताओं की मैं बात करना चाहूँगा, सचिन पायलट की बात मैं करना चाहूँगा, ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात मैं करना चाहूँगा, ये लोग भी फ्रंट पर नजर नहीं आते।
जी।
अब ये सारा दरमदार बूढ़ी होती जा रही है, उम्र दराज होती जा रही है, सोनिया गांधी कांधों पर आकर पड़ गया है, जो मेरे ख्याल में बहुत बेहतर नहीं है। क्योंकि अब जब उनके बेटे ही यानी कि राहुल गांधी ही पार्टी के अध्यक्षता से इस्तीफा देकर चले जाते हैं तो ये कहीं ना कहीं पार्टी को झकझोरने वाला है। अगर उनको पार्टी को मजबूत करना है तो कम से कम आना पड़ेगा और झारखंड में जो अब आने वाला इलेक्शन है वहां पर भी अपने आप को मजबूती से कहीं ना कहीं पेश करना पड़ेगा।
जी।
नहीं तो यही है कि कांग्रेस इतिहास में सिमट के रह जाएगी, चंद जगहों पर रह जाएगी और पार्टी का अस्तित्व यूं ही धीरे धीरे खत्म होता चला जाएगा। क्योंकि जिस तरह की हालात नजर आ रहे हैं उसमें तो नजर नहीं आता कि कोई भी नेता बहुत ज़्यादा एक्टिव हो पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए।
जी। जी हाँ, महाराष्ट्र में जिस तरह से बीजेपी की सरकार बनी है तो उसमें ये भी कहा जा रहा है कि जो जिम्मेदारी थी महाराष्ट्र में कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना को लेकर सरकार बनाने की जो जिम्मेदारी थी वो पूरी तरह से सोनिया गांधी पर आ चुकी थी। कहीं पर भी यहाँ पर राहुल गांधी का कोई सपोर्ट सामने नहीं आ रहा था। वहीं jyotiraditya scindia को लेकर भी अगर बात की जाए तो वहाँ पर स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए थे, वो यहाँ पर उनका प्रदर्शन नहीं दिख रहा था, क्योंकि शिवसेना अगर कांग्रेस और एनसीपी के साथ में मिलकर सरकार बनाना चाह रही थी तो बहुत ही आसान था यहाँ पर सरकार बनाना। हालांकि कुछ मुद्दे थे, कुछ विचारधारा थी जो दोनों की अलग थी, लेकिन जो बातें हो रही थी उससे साफ नजर आ रहा था कि कहीं ना कहीं अब जो है मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे बन जाएंगे और यहाँ पर सहमति बन जाएगी। लेकिन शनिवार की सुबह को यहाँ devendra fadnavis ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली और अब बहुमत साबित करना बाकी रह गया है। आपका इस बात में क्या राय है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।